नमस्कार, आदाब। Awaz The Voice में आप सभी का स्वागत है, खैर मकदम है। जय जगन्नाथ। जी हाँ, jagannath rath yatra जो कि उड़ीसा में होती है साल में एक बार। आज हम बात करेंगे उसी रथ यात्रा के बारे में जो कि आज रथ यात्रा है। हमारे साथ है हमारे स्टूडियो में हमारे ख़ास मेहमान विजय पांडा जी, जो कि दिल्ली त्याजनगर टेम्पल जगन्नाथ जी का जो मंदिर है वहाँ के पंडित जी हैं। आज हमारे स्टूडियो में हैं और रथ यात्रा के बारे में बात करेंगे। नमस्कार पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस स्टूडियो में Awaz The Voice में।
नमस्कार नमस्कार नमस्कार
तो रथ यात्रा होने जा रही है, आज है रथ यात्रा, तो बताइए, पहले हम थोड़ी सी पूजा कर लें, बताइए।
जी। जी। नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्यं जगन्नाथाय ते नमः। जानामि धर्मं न च मे प्रवृत्ति, जानामि धर्मं न च मे निवृत्ति, त्वया हृषीकेश हृदय स्थितेन यथा नियुक्तोऽस्मि तथा करोमि। जगन्नाथ भगवान जगन्नाथ है, उनके बराबर कोई नहीं है संसार में, जो कि भक्त भगवान के पास जाते लेकिन जगन्नाथ खुद ही भक्त के पास आते इसीलिए रथ यात्रा मनाया गया।
जी, जी,
भगवान जी अपना सिंहासन छोड़ के भक्त के पास आ जाते हैं रथ मिलने के लिए रथ रथ यात्रा के माध्यम से, इसी को ही रथ यात्रा कहा जाता है।
मिलने के लिए। जी जी, जैसा कि उड़ीसा में हमने देखा है कि रथ यात्रा शुरू होती है और इसका ख़ास एक ही डेट होता है जून के इस महीने में, और जो कि ये रथ यात्रा है भगवान जगन्नाथ जी की, श्री कृष्ण भगवान की, तो इसमें ये दोनों मतलब एक तरफ भाई बहन हैं। तो ये क्या, ये पहली बार हमने देखा है कि भाई बहन इस रूप में है, प्रकट है वहाँ पर।
मतलब मैडम जी, भाई बहन मतलब सुभद्रा जी और जगन्नाथ जी आप कहते हैं ना, ये एक रूप है, एक ब्रह्म द्वितीय नास्ति।
जी जी, अच्छा,
जगन्नाथ पहले एक थे, इसमें चतुर्धा मूर्ति बनाए गए जगन्नाथ जी माध्यम से।
जी, जी,
जगन्नाथ जी कहने से, कहने के पर चतुर्धा मूर्ति, पहले जगन्नाथ एक थे, ये एक माना जाता है, लेकिन ब्रह्म एक है, जगन्नाथ एक है।
जी,
इसमें हमें जान, हमको मालूम है कि ये बलभद्र जी है, ये जगन्नाथ जी है, ये सुभद्रा जी है, ये सुदर्शन जी है, लेकिन एक ही है।
हम्म। रूप एक ही है। जैसा कि हम देखे आए हैं, मतलब हमने देखा है, दर्शन किए हैं और पूरा जगत दर्शन करने के लिए आता है इसी रथ यात्रा के साथ साथ में और लीलाएं भजनों के साथ में। तो जो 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 जगन्नाथ जी की जो मूर्ति, भगवान जगन्नाथ जी की जो मूर्ति है जो बनाई गई है, वो किससे बनाई गई है? वो कुछ अलग ही रूप है।
अलग मतलब जब भगवान जी पहले नीलमाधव रूप में थे, नीलमाधव रूप में थे, जो राजा इंद्रद्युम्न को स्वप्न हुआ कि मैं उड़ीसा उड़ीसा में जगन्नाथ रूप में प्रकट होंगे, वो आप ही करोगे और आप ही मंदिर बनाओगे, हमको प्रतिष्ठा आप ही करोगे।
हम्म। अच्छा, ठीक।
अभी नीलमाधव रूप में हम है, सबर राजा पूजा कर रहा है और आप जाके उसको संधान लीजिए।
जी, तो इसकी खास तैयारियां कब से शुरू होती है, कैसे शुरू होती है और क्या-क्या इसमें पूजा होती है, क्या-क्या इसमें हम छप्पन भोग की भी बात करेंगे। भगवान कृष्ण को आ, मतलब आ, खाना यानी कि अलग-अलग व्यंजन, अलग-अलग।
ये रथ यात्रा का शुरुआत मतलब अक्षय तृतीया से हो जाता है। जो वैशाख मास का तृतीया पड़ता है ना, उसी तृतीया से अक्षय तृतीया माना जाता है।
जी जी जी,
वही तृतीया से हमारा रथ यात्रा का कार्यक्रम, रथ प्रतिष्ठा, पहले रथ पूजा होता है, उसी दिन से रथ मनाया जाता है।
अच्छा, मंगवाया जाता है, जी।
जो लकड़ी मंगा जाता है, इसको कारीगर बुला के उनको,
हम्म हम्म। अच्छा, ये अलग ही बनाया जाता है इस तरह का रथ।
हाँ, अलग अलग तीन रथ होता है। कहीं हमारे त्यागराज स्टेडियम में वो जो टेम्पल है ना, वहाँ तो एक रथ होता है।
हम्म हम्म
कहीं जो भी संख्या में पुरी में तीन रथ होता है, उड़ीसा में बहुत जगह भी तीन तीन रथ होता है, कहीं भी एक रथ होता है।
हम्म।
ऐसे नहीं जे हर जगह तीन रथ होता है, जिसे जिसका वो का जैसे वैसे करते हैं।
अच्छा, तो हम बात करेंगे अब अ, इसमें छप्पन भोग की भी बात करेंगे कि छप्पन भोग का भोग लगता है, क्या क्या है वो?
छप्पन भोग मतलब एक टाइम में नहीं लगता है।
अच्छा,
हम कहेंगे कि एक बार छप्पन भोग, भगवान जी की पहले मंगला आरती होता है, इसके बाद अवकाश होता है, इसके बाद श्रृंगार होता है, इसके बाद उपचार पूजा होता है, इसके बाद भगवान जी का फिर मध्याह्न धूप होता है, फिर पहर होता है, फिर सायं धूप होता है, फिर फिर रात का जो धूप होता है, फिर रात में श्रृंगार होके जो बड़ा श्रृंगार वेश होते हैं, इसके बाद भगवान जी की पहड़ होता है।
हम्म, हम्म। अच्छा।
इसी हिसाब से जो जितना टाइम है वो विभाग हिसाब से भोग लगता है।
जी जी जी। तो पहले क्या लगता है, पहला क्या लगता है?
इसी छप पहले भगवान जी के मंगला आरती और अवकाश के बाद जो पूजा श्रृंगार होने के पहले गोपाल वल्लभ भोग लगता है। इसको गोपाल वल्लभ भोग बोलते हैं।
अच्छा। अच्छा, जब वो उसमें थे, बाल अवस्था वाला।
पहले वल्लभ भोग बोलते हैं।
अच्छा।
इसमें खिचड़ी, कानिका, फल और पीठा, खजा, इसी सब होता है, सब चार्ज होता है।
हम्म, हम्म। बहुत सारी चीज़ें, मतलब इतने जो अलग-अलग आपने कहा स्टेजेस हैं, यानी कि पूरा दिन पूरी रात भगवान जगन्नाथ की पूजा होती है, अलग-अलग भोग लगता है उनको, अ, श्रृंगार होता है।
हाँ, जैसे ही देखिए हम लोग सोने के बाद उठ के पहले क्या करते हैं, दांत मंजन करते हैं, बाथरूम जाते हैं, नहाते हैं, इसके बाद हम स्नान करते हैं।
हम्म। हाँ जी, हाँ जी। हम्म, हम्म।
स्नान करने के बाद हमारा क्या होता है ना, श्रृंगार होते हैं।
हम्म, हम्म।
इसके बाद हम खाना खाते हैं, जो भी करते पहले थोड़ा ब्रेकफास्ट करते हैं।
हम्म। हाँ जी, ब्रेकफास्ट होता है, फिर लंच होता है।
इसी तरह भगवान जी का सेवा है, मतलब जगन्नाथ जी का। और बाकी कहीं मंदिर में ऐसे ही नहीं होता है।
अच्छा। जी।
किसी मंदिर में आप जाओ इस तरफ नहीं होता है, लेकिन हमारा जो जगन्नाथ है उसके पास होता है।
मत तो आप समझते हैं कि भगवान जी घर पे ही हैं, वो हमारे पास में हैं, तो उसी तरह से एक मेहमान के तौर पर उनको अ, भोग लगता है, उनको श्रृंगार पूरा अलग-अलग टाइम से लगता है, जिस तरह एक व्यक्ति खाता।
मैडम नहीं नहीं मैडम जी देखिए, भगवान सबके पास है।
हम्म, हम्म।
हम कहेंगे हम मंदिर में पूजक है और हमारा भगवान है, हम हम भी सब कुछ कहेंगे, हमारा भगवान जो कहेंगे वो करेंगे, ये बात नहीं है।
अच्छा, अब हम ये आपसे जानेंगे कि, कि जगन्नाथ जी की रथ यात्रा जो आज ही के दिन है, और इसमें जो आपने कहा कि भगवान जी को पूरा दर्शन देने के लिए वो लोगों के साथ आते हैं, पूरा उस रथ पे दर्शन देते हैं, लोगों से मिलने आते हैं, तो इसका मतलब, अ, पूरा इसमें क्या-क्या और क्या-क्या तैयारियां होती हैं? आप मंदिर में क्या-क्या तैयारियां होती हैं?
देखिए पहले क्या होता है, स्नान पूर्णिमा होता है। रथ यात्रा के पहले स्नान पूर्णिमा होता है।
हम्म। नहीं, लोग क्या वहाँ पर, अ, दान वगैरह चढ़ाते हैं, लोग क्या चढ़ाते हैं भगवान जी को भोग, जो लोग आते हैं दर्शन के?
भोग तो भोग तो फल लाते हैं, कोई नारियल लाते हैं, कोई सूट लाता है, जिसका इच्छा जो होता है वो लाता है, वो ला के चढ़ाते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
फूल लाता है, कोई भी ऐसे खाली हाथ में आते हैं, सब लोग तो ऐसे ही लाते हैं।
हम्म।
भी इसी सधा में भी आज की दर्शन करते हैं।
जी, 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 जी। जी, जी, जी। आपसे एक श्लोक और सुनेंगे।
ओम कस्तूरी तिलकम ललाट पटले वक्षस्थले कौस्तुभम नासाग्रे गजमुक्तिकं करतले वेणुकरे कंकणं सर्वांगे हरिचन्दनं सुललितं कंठे च मुक्तावली गोपस्त्री परिवेष्टितो विजयते श्रीगोपालचूडामणि श्रीगोपालचूडामणि।
इसका मतलब भी बताइएगा थोड़ा सा।
कस्तूरी जो भगवान जी का बत कस्तूरी तिलकम ललाट पटले वक्षस्थले कौस्तुभम, उनका रूप में शरीर में क्या क्या है? उनके पास तिलक है, कस्तूरी ललाट पटले वक्षस्थले कौस्तुभम, इसमें कौस्तुभ मणि है, वक्षस्थले कौस्तुभ, हाँ, कस्तूरी तिलकम ललाट वक्षस्थले कौस्तुभम नासाग्रे वरमुक्ति, नासाग्रे वर कम कर तले वेणु करे कंकणम, वेणु करे करे कंकणम,
तिलक है, मोर मुकुट है। हाँ, अच्छा, जो भी उनके
ये इसमें वेणु है और कंकण है। सर्वांगे हरिचंदनम, सर्वांगे हरिचंदनम सुललितम कंठे च मुक्तावली, कंठे च मुक्तावली।
हाँ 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 जी जी
गोपस्त्री परिवेष्टित, गोप गोपिका चारों तरफ घेर के रहते हैं।
गोपियाँ घूम रही है, हाँ
गोपाल चूड़ामणि, ये गोपाल माने गोपांगना और गोलोक का चूड़ामणि होता है।
हाँ जी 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 जी।
<laughs> ये जी सर,
तो आप बाहर बहुत आपने मतलब जो आपने अपनी शिक्षा प्राप्त की पंडित जी, तब आप यूएस में भी रहे, आप यूएस में रहे, उड़ीसा में रहे, अब यहाँ दिल्ली में हैं, तो आपको यूएस वाला कैसा लगा कि वहाँ लोग के, लोगों की कितनी मान्यता है, क्या मानते हैं, और वहाँ पर भी रथ यात्रा निकलती?
जी जी जी। मानते हैं क्या? नहीं, ratha yatra नहीं, जब हम नाइन्टी मतलब 2006 में यूएस गए थे,
हम्म हम्म।
गए थे मतलब वहाँ हमारे महर्षि जी, महर्षि जी संस्था, महर्षि महेश जोगी आप जानकारी हो गई क्या, उनके संस्था में हम थे, उसके वो हमको लेके गए थे।
हाँ जी, हाँ जी।
हम 1050 पंडित गए थे वहाँ अमेरिका, वहाँ एक विश्व शांति महायज्ञ हो रहा था। लेकिन जब जाके हम पहुँचे, हमारे महर्षि जी मीटिंग लिए हम लोग का, बताए कि ये म्लेच्छ है, विदेशी लोग म्लेच्छ है, उनको छूना नहीं, दूर रहना।
अच्छा।
लेकिन देखिए मैडम जी, हम तो ऐसे महर्षि जी बोल दिए, तो आप लोग विदेश आए हैं, आप भारत का संतान है, वेदभूमि भारत से आए हैं, वहाँ म्लेच्छ लोग हैं, उनको छूना नहीं, जो बोलना है दूर से बोलना है।
हम्म। जी।
देखिए हमारा जो वेद है, हमारा जो ध्यान है, हमारा मेडिटेशन भी कुछ भी महर्षि जी हमें सिखाए थे।
तो तो अपनी जो जो मेडिटेशन है, जो ध्यान है, वो आपने वहां तक फैलाया।
देखिए हमारा जो चीज को मतलब देखो हम सब करते हैं ना, वहाँ भी ये काम चला।
हम्म।
लेकिन वो इसको देख के फॉलो करके वो हमें मान को रुद्राभिषेक कर रहे थे, वेद पाठ कर रहे थे।
हाँ जी।
वो वेद पाठ को देख के, वो तो ज्ञानी है ना, बहुत ब्रेनी लोग है, इसको देख के मतलब वो भी धीरे धीरे बोलने लगे।
जी।
मतलब इसको ऐसे कैच कर लिए, जैसे हम लोग, हम दो साल रहना हुआ, जैसे हम लोग को बोले वो भी बाद में बोलने लगे एक साल के बाद।
मंत्र को। वाह।
माने हम कहने का मतलब है, देखिए हम लोग जितना ये वेद और कर्मकांड और जो धर्मशास्त्र के बारे में हमको जितना जानकारी हो कि हम इसको रियलाइज कर नहीं पाते, वो लोग कर लेते हैं।
हम्म। अच्छा।
वो लोग समझते कि इसमें कुछ है, लेकिन हमारे पास होते हुए कि हम लोग कुछ कर नहीं पाते इसको।
अच्छा। नहीं, आजकल मॉडर्न वर्ल्ड है आज।
वहाँ का जो महर्षि जी मेडिटेशन हॉल बनाए, वो लोग मेडिटेशन करते हैं, पाँच सौ पाँच सौ डॉलर दे के हर महीना करते मेडिटेशन। आगे मेडिटेशन करके जाएंगे, एक दिन लेट करेंगे तो इसका फाइन वो खुद ही भर देंगे। लेकिन हमारे इंडियन वाले क्या करते हैं, वो मेडिटेशन, हम लोग मेडिटेशन करने के लिए गए थे, हम भी महर्षि जी की संस्था में थे, तो हमको पैसा दिया जाता मेडिटेशन का, लेकिन करने के लिए हम थोड़ा भी पीछे हट जाते, कैसे करें क्या करें।
जी। हम्म। हम्म, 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 हम्म। जी, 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 जी।
विदेशी लोग का ऐसे ही हमारे कल्चर को ये अट्रैक्शन को पकड़ लेते हैं।
ये तो बहुत अच्छी बात है कि विदेशों में भी हमारे कल्चर को अपनाया जाता है, मेडिटेशन की जाती है। तो अब बहुत ही अच्छा लग रहा है आपसे बातचीत करते हुए। रथ यात्रा हो रही है तो आप, अ, इतना, अ, मतलब भगवान कृष्ण को, जय जगन्नाथ जी को सजाते हैं, संवारते हैं, तो जाते जाते एक श्लोक, एक प्र-, अ, प्रेयर और उनके लिए।
नाहम तिष्ठामि वैकुंठे योगिनाम हृदयेन च मद्भक्त्या यत्र गावन्ति तत्र तिष्ठामि नारद। भगवान नारद जी को बोलते हैं कि नाहम तिष्ठामि वैकुंठे, मैं वैकुंठ में नहीं रहता। योगी नाम हृदय न च, जोगी लोग का हृदय में नहीं रहता। मद्भक्त्या यत्र गावन्ति, जब मद्भक्त्या मेरे भक्त लोग जब हमको पुकारते कि बुलाते तो तत्र तिष्ठामि नारद, वहीं पे हम वास करते हैं।
हम्म। बुलाते हैं, वाह वाह, जय जगन्नाथ।
जय जगन्नाथ।
तो, अ, अब हम और थोड़ी सी जानकारी जानें कि, अ, जो लोग भक्त लोग आते हैं, कि रथ यात्रा होती है, चार धाम की यात्रा होती है और भी कई यात्राएं होती हैं, क्या इसमें कुछ व्रत होता है खासकर?
नहीं, रथ यात्रा मतलब आषाढ़ शुक्ल पक्ष द्वितीया में होता है।
द्वितीया में होता है।
व्रत देखिए, हम लोग तो हर दिन व्रत करते हैं, बिल्कुल नॉनवेज कुछ नहीं खाते, प्याज लहसुन भी नहीं लेते, भगवान जी खिलाने के पर हम खाते, ये भी कि व्रत है।
हम्म, हम्म। अच्छा।
नहीं तो हम दिन भर उपवास रहेंगे, ये एक व्रत हो गया।
हाँ, भोग, भोग लगवाने के बाद ही खाते हैं।
कुछ लोग है दर्शन करने के बाद भगवान के जल पीते, ये भी एक व्रत है।
अच्छा, जो, जो, जो भी अपनी मान्यता है।
व्रत मत बस इसको व्रत कहा जाता है।
तो, तो विजय, अ, पंडित जी, एक और, एक और श्लोक हो जाए और आनंद आ जाए।
आपका ठीक है मैडम।
ओम यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे।
तो जो भगवान कृष्ण हैं उनके अलग-अलग नाम भी हैं, तो उन्होंने लोगों को क्या संदेश दिया है कि जीवन जीने का?
भगवान कृष्ण ने जो संदेश दिया है गीता के माध्यम में थोड़े से दिए हैं, तो सारा संसार ज्ञान तो उनका पास है, सारा संसार को संसार तो उनकी है।
जी। जी।
तो गीता में जो दिए हैं हमेशा अर्जुन को समझाए कि संसार कोई नहीं तुम्हारा है, ये भीष्म पितामह तुम्हारा नहीं है, ये द्रोणाचार्य तुम्हारा नहीं है, कोई भी भाई लोग तुम्हारा नहीं है, लेकिन मैं तुम्हारा हूँ, मैं जो कहता हूँ तुम करो।
हम्म।
पहला अर्जुन विषाद योग से मुख्य संन्यास योग तक जो अठारह अध्याय है ना, उसको भगवान ने समझाया क्या कि किसी लिए समझाए थे। भगवान वो अर्जुन ने रथ ना ये रख दिया, क्या धनुष रख दिया, युद्ध करने के लिए मना कर दिया।
जी।
इनको मार के हम विजय प्राप्त करें सिंहासन लेने के बगैर हम लोग देख जंगल में रह के भीख मांगे तो चलेगा।
वो भी नहीं, वो भी छोड़कर जाना है, छोड़कर जाना है। तो भगवान कृष्ण के जगन्नाथ जी, उनका ये खास नाम दिया गया है, और कितने नाम हैं भगवान कृष्ण?
भगवान को तो कितना नाम, सहस्र सहस्र नाम है। विश्वम विष्णुर्वसटकार भूत व्यवत प्रभु भूतकृत भूतभृत भाव भूतात्मा भूत भावन भूतात्मा परमात्मा च मुक्तानां परमागति अव्यय पुरुष साक्षी। ये सब कितना नाम है ऐसे ही है।
तो जगन्नाथ जी ही क्यों पुकारा जाता है?
जगन्नाथ मतलब क्या है? जो जगत का नाथ है, ये उड़ीसा का नाथ नहीं, भारत का नाथ नहीं, कोई हमारा देश का नाथ नहीं, सारा ब्रह्मांड चौदह ब्रह्मांड का नाथ ही, इसलिए जगन्नाथ जगन्नाथ बोलते हैं।
भगवान कृष्ण। अच्छा, तो उन जगन्नाथ जी को लिए एक और श्लोक हो जाए।
ओ कदाचित् कालिन्दी तट विपिन संगीत करवो मुदा फिरि नारी वदन कमल स्वाद मधुपः रमा शंभो ब्रह्मा सुरपति गणेशार्चितपदो जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु मे।
जय जगन्नाथ। बहुत बहुत जय जगन्नाथ, बहुत बहुत धन्यवाद।
जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ।